हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज ये हमारा Mechanical properties of fluid का तीसरा लेक्चर और इसके अंदर हम लोग देखेंगे Pascal's law and its application. तो चलिए शुरू करते हैं। बेसिकली ये जो Pascal's law होता है वो हम डेली यूज़ करते हैं। आप कहोगे कि हम तो नहीं यूज़ करते सर, पर आप डेली ब्रश नहीं करते क्या? ब्रश करने के लिए हम टूथपेस्ट यूज़ करते हैं और वो जो टूथपेस्ट की जो ट्यूब होती है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं क्या कंसिडर करूँगा, यहाँ पर एक ट्यूब है और वो ट्यूब कैसी है, पूरी भरी हुई है। यहाँ से दुकान से आप नहीं लेकर आए हो ऐसा कंसिडर करो, कोलगेट, नया कोलगेट लेकर आए हो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, जब हम इसे प्रेस करते हैं, यहाँ से अगर हम प्रेस करेंगे तो प्रेस करने के बाद क्या होगा, यहाँ से वो जो ओपन माउथ होता है इसका, यहाँ से क्या होगा, पेस्ट बाहर आएगा। ओके, अगर हम यहाँ पर फोर्स अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से प्रेस करेंगे तो क्या होगा, फिर भी ये पेस्ट क्या होगा, बाहर आएगा। यहाँ से अगर हम प-, फोर्स अप्लाई करेंगे, प्रेस करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से पेस्ट बाहर आएगा। तो बेसिकली यही होता है Pascal's law. Pascal's law क्या होता है, the pressure applied at any point of an enclosed fluid, pressure applied at, pressure applied at any point, at any point of an, of an enclosed fluid, enclosed fluid at rest, at rest is transmitted, transmitted equally and, equally and undiminished, undiminished to every point of the fluid, point of the fluid. हम्म। ये उसका बेसिक स्टेटमेंट होता है। क्या है, the pressure applied at any point of an enclosed fluid. अब इनक्लोज्ड फ्लूइड मीन्स what, कि अगर मैं यहाँ पर ये जो सिस्टम हमने कंसिडर की है इसे हम इनक्लोज कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर हमने देखा तो यहाँ पर, अ, फोर्स अप्लाई करने से पहले यहाँ पर दूसरा कौन सा भी फोर्स नहीं अप्लाई नहीं था, सिर्फ हमने जब एक्सटर्नल अप्लाई किया तभी था। तो यहाँ पर क्या होगा, जो इनक्लोज सिस्टम होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं अगर, उम, बलून लूँ या, उम, बलून के ऊपर, ये जो बलून होगा, बलून के अंदर जो एयर है, एयर भी क्या है, फ्लूइड आने वाली है। ओके, तो ये जो एयर होगी तो एयर के ऊपर क्या करेंगे, अगर हम यहाँ पर फोर्स अप्लाई करेंगे, pressure applied at any point of an enclosed fluid, ये क्या हो गई, एक इनक्लोज्ड फ्लूइड हो गया, इसके ऊपर हमने फोर्स अप्लाई किया, फोर्स अप्लाई किया मीन्स यहाँ पर क्या किया हमने, प्रेशर अप्लाई किया, फोर्स यहाँ पर अप्लाई होगा, इसकी वजह से यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होगा। ओके, एट रेस्ट ये कैसा है, रेस्ट पोजीशन के ऊपर है, is transmitted equally and undiminished to every point of the fluid. अगर मैं यहाँ से प्रेशर एक्ट करूँगा तो प्रेशर एक्ट करने के बाद यहाँ पर फॉर एग्जांपल इसका पहले, यहाँ पर फोर्स अप्लाई करने के बाद यहाँ पर एक पास्कल इतना प्रेशर क्रिएट हुआ। ओके, ये पॉइंट के ऊपर, तो ये पॉइंट के ऊपर भी क्या होगा, एक पास्कल का प्रेशर एक्ट होगा। ये पॉइंट के ऊपर भी क्या होगा, एक पास्कल का प्रेशर एक्ट होगा। यहाँ पर भी क्या होगा, वन पास्कल प्रेशर एक्ट होने वाला है। तो यहाँ पर क्या हुआ, एक पॉइंट के ऊपर अगर हम प्रेशर एक्ट करेंगे तो वो क्या होगा, transmitted equally and undiminished to every point of the fluid. मतलब यहाँ पर क्या होगा, इक्वली यहाँ पर जितना होगा वह वही क्या होगा, एक ईच एंड एवरी पॉइंट के ऊपर होगा। और वो भी कैसा होगा, इक्वल एंड अनडिमिनिश्ड। मतलब यहाँ पर एक पास्कल है तो यहाँ पर आधा पास्कल नहीं आएगा, यहाँ पर भी एक ही पास्कल होगा। म्हणजे, अ, मतलब यहाँ पर क्या होगा, चेंज नहीं हो रहा है, हम्म? वो जो प्रेशर है वो इक्वली सब में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, हम्म? तो ये होता है बेसिकली Pascal's law. और ये जो प्रेशर एक्ट हुआ है, ये प्रेशर सिर्फ फ्लूइड के अंदर भी नहीं होगा, वो कहाँ पर होगा, and on the walls of the container, and on the walls of the container, container वो जो होगा प्रेशर होगा, प्रेशर फ्लूइड के अंदर तो होगा ही, वो जो कंटेनर है उसके वॉल्स के ऊपर भी क्या होगा, ये प्रेशर एक्ट होने वाला है। ये होता है Pascal's law. हम्म? आसान भाषा में अगर हम कहें तो अगर एक सिस्टम है तो सिस्टम के ऊपर अगर हमने यहाँ से प्रेशर अप्लाई किया तो वो प्रेशर हर पॉइंट के ऊपर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, इक्वली जाएगा, और वो भी क्या होगा, उसके अंदर मैग्नीट्यूड भी क्या होगा उसका सेम रहेगा, चेंज नहीं होने वाला है। ये हो गया Pascal's law. ठीक है, इसके बाद हमें इसके एप्लीकेशंस देखने हैं, एप्लीकेशंस ऑफ Pascal's law. अब ये जो Pascal's law है इसके एप्लीकेशन हमें देखने हैं। ओके, अब इसे Pascal's law ही क्यों कहते हैं, यहाँ पर एक पॉइंट रह गया था, ये 1652 के अंदर ब्लेस पास्कल, ब्लेस पास्कल ये एक साइंटिस्ट है, इसने ये ऑब्जर्वेशन किया। हम तो डेली यूज़ करते हैं टूथपेस्ट, पर हमें ये आइडिया नहीं आया, पर ब्लेस पास्कल ने क्या किया, ये ऑब्जर्वेशन किया इसे और उसके ऊपर से एक लॉ दिया जो है Pascal's law. ओके, इसी के ऊपर से उसे, ये जो पास्कल यूनिट आए प्रेशर का, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसकी जगह हम क्या लेते हैं, पास्कल लेते हैं। तो ये भी इसके ऑनर में लिया गया है कि उसने लॉज दिए, इसके ऊपर काम किया, इसलिए यहाँ पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को पास्कल भी कहते हैं। ओके, ठीक है, आप आप यहाँ पर टॉपिक क्या चल रहा है, एप्लीकेशंस ऑफ Pascal's law. तो इसके अंदर पहला एप्लीकेशन है अपना हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक लिफ्ट। अब ये हाइड्रोलिक लिफ्ट कहाँ पर होती है? सर्विस स्टेशन के ऊपर, जहाँ पर बाइक्स, कार्स, व्हीकल्स वॉश करने के लिए जो लिफ्ट यूज़ करते हैं। देखिए आप यहाँ पर आपने देखा भी होगा कि सर्विस स्टेशन के ऊपर फॉर एग्जांपल फोर व्हीलर लेकर गए आप, तो उसे क्या करते हैं, एक लिफ्ट होती है, मतलब उसे क्या होगा, अंदर एक मशीन होती है, वो मशीन ऑन करने के बाद क्या होगा, जो व्हीकल होगा फॉर एग्जांपल यहाँ पर लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे था, तो वो क्या करते हैं, यहाँ से प्रेशर अप्लाई करने के बाद, मशीन ऑन करने के बाद क्या होगा, ये व्हीकल ऊपर चले जाते हैं ऐसा। तो वही होता है हाइड्रोलिक लिफ्ट। उसका मैकेनिज्म कैसा है वो हम देखने वाले हैं। अब ये जो हाइड्रोलिक लिफ्ट है इसके अंदर Pascal's law का यूज़ किया जाता है। Pascal's law का कैसे यूज़ करेंगे, तो इसके अंदर बेसिकली दो कंटेनर्स होते हैं। दो कंटेनर्स क्या किए जाते हैं, जॉइन किए हुए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर दो कंटेनर्स जॉइन किए, ये हो गए दो कंटेनर। दो कंटेनर के अंदर क्या किया है, इसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है, बेसिकली ऑयल होता है इसके अंदर। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल हमने क्या कंसिडर किया है कि यहाँ पर ऑयल भरा हुआ है इसके अंदर। ओके, पर ये जो कंटेनर लिए हमने, तो इसके अगर हम एरिया देखें, क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो ये कैसे है, डिफरेंट है। इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया स्मॉल है, इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया लार्ज है। तो यहाँ पर ये जो पहला कंटेनर है, टैंक है, इसका एरिया हम ए वन कंसिडर करेंगे और इसका जो एरिया है वो कंसिडर करेंगे ए टू। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, A one is very very small than, smaller than A two. यहाँ पर ए टू बहुत बड़ा है as compare to A one. तो ये जो सिस्टम है, कंटेनर ए कंटेनर बी, तो इसको क्या किया हमने, यहाँ से पिस्टन होता है एक, यहाँ पर क्या होगा, एक पिस्टन होगा, मतलब इसके ऊपर एक ढक्कन लगा दिए है, ऐसा कंसिडर करेंगे हम।
ठीक है, तो बेसिकली क्या होता है, ये जो cross sectional, smaller cross section जो एरिया होगा इसके ऊपर, ये पिस्टन के ऊपर क्या करेंगे हम, यहाँ से फोर्स अप्लाई करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ फोर्स अप्लाई किया एफ वन, अगर हम यहाँ पर फोर्स अप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या होगा, इसकी वजह से यहाँ प्रेशर क्रिएट होगा। कहाँ पर, ये पिस्टन के ऊपर। हम्म? तो वो यहाँ पर अगर प्रेशर क्रिएट होगा तो प्रेशर कहाँ पर जाएगा, यहाँ पर भी उतना प्रेशर इंक्रीज होगा, यहाँ पर भी उतना प्रेशर इंक्रीज, यहाँ पर भी प्रेशर इंक्रीज हुआ, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, ऐसा करते करते वो दूसरे कंटेनर में आएगा। दूसरे कंटेनर में भी क्या होगा, ये जो पूरा लिक्विड है इसके अंदर भी क्या होगा, उसका प्रेशर चेंज होगा, इसका प्रेशर भी क्या होगा, चेंज होगा। वो चेंज हो जाने के बाद ये जो पिस्टन है इसके ऊपर भी क्या होगा, प्रेशर, इसका, इसके ऊपर प्रेशर एक्ट होगा, और वो प्रेशर एक्ट होने के बाद ये क्या हो जाएंगे, ये पिस्टन ऊपर की तरफ जाएगा। ये कहाँ जा रहा है, नीचे की तरफ, ये कहाँ जाएगा, ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर वो प्रेशर, फोर्स कितना एक्ट हो रहा है, प्रेशर कितना एक्ट हो रहा है, वो हम फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है वो प्रेशर कितना होगा, पी, प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, pressure equals to force upon area होता है, फोर्स अपॉन एरिया। ओके, तो यहाँ पर जो प्रेशर होगा इस सिलेंडर के ऊपर, फॉर एग्जांपल इसको हम एक्स कहेंगे, इसको वाई कहेंगे, एक्स सिलेंडर के ऊपर जो प्रेशर है वो कितना होगा, पी इक्वल्स टू, यहाँ पर फोर्स कितना एक्ट हो रहा है एफ वन, इसका एरिया कितना है ए वन, ये होगा यहाँ पर एक्ट होने वाला प्रेशर। तो ये प्रेशर यहाँ पर इतना है, तो ये पॉइंट के ऊपर भी कितना होगा, सेम प्रेशर होगा according to Pascal's law. Enclose system में यहाँ से ये जो प्रेशर होगा वो भी क्या होगा, इक्वली इतना भी, इतना ही प्रेशर यहाँ पर एक्ट होगा। Therefore the force acting on this Y cylinder और बिगर सिलेंडर is, यहाँ पर जो फोर्स होगा, फोर्स कितना आएगा, यहाँ से अगर फॉर्मूला अपन देखें क्या आएगा इस पे से, F equals to pressure into area. तो इसके ऊपर से जो सेकंड सिलेंडर है, सेकंड सिलेंडर, सेकंड टैंक, उसको कुछ भी कह सकते हैं हम, तो सेकंड सिलेंडर के ऊपर जो फोर्स एक्ट होने वाला है एफ टू, वो कितना आएगा, प्रेशर कितना एक्ट हो रहा है पी, इतना, इतना ही प्रेशर एक्ट हो रहा है, इसका एरिया कितना है ए टू ए। ओके, तो यहाँ पर अगर हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो क्या आएगा, F two will be equals to, P की वैल्यू कितनी है F one upon A one into A two. तो यहाँ पर एफ टू कितना आया, इसका अलग रेशियो ले लेते हैं, F one into A two upon A one. अब ये जो इक्वेशन है इसके ऊपर से अब यहाँ पर फोर्स कम एक्ट हो रहा है या ज़्यादा एक्ट हो रहा है, अगर हम इक्वेशन देखेंगे तो F two is very very greater than F one. यहाँ पर हम स्मॉल अमाउंट में फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, पर यहाँ पर उसका मैग्नीट्यूड क्या हो जा रहा है, फोर्स का इंक्रीज हो रहा है। इंक्रीज क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर फोर्स किसके ऊपर डिपेंड करती है, एरिया के ऊपर। तो इसका एरिया ज़्यादा है तो इसका फोर्स भी क्या होगा, ज़्यादा होगा।
तो यहाँ पर अगर हम कम फोर्स भी अप्लाई करेंगे तब भी यहाँ पर हमें लार्ज इम्पैक्ट मिलने वाला है। और लार्ज इम्पैक्ट की वजह से क्या होगा, इसके ऊपर कुछ भी रखा हुआ है जो व्हीकल होगा वो भी क्या होगा, इसकी वजह से लिफ्ट होगा, ऊपर की तरफ जाएगा, और ये किधर जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा। ये होता है हाइड्रोलिक लिफ्ट। ओके, इसके बाद इसका second application, application of Pascal's law में सेकंड एप्लीकेशन इसका हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक ब्रेक। अब ये जो कार के अंदर ब्रेक की सिस्टम होती है उसके अंदर भी हम Pascal's law का यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर क्या होगा, सेम यही मैकेनिज़्म है, किसका, हाइड्रोलिक लिफ्ट का मैकेनिज़्म है, पर उसके अंदर क्या डिफरेंस है वो हम देखेंगे। अब इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर ब्रेक पैडल, जहाँ पर ब्रेक पैडल होंगे, फॉर एग्जांपल यहाँ हम कंसिडर करेंगे ब्रेक पेडल कंसिडर किए यहाँ पर, हम्म, तो यहाँ पर क्या होता है, बेसिकली एक सिलेंडर होता है। यहाँ पर क्या होगा, एक सिलेंडर होगा, ब्रेक पैडल यहाँ से हम फोर्स अप्लाई करेंगे। यहाँ पर क्या होता है, इसके अंदर लिक्विड भरा होता है, हम्म, ब्रेक पैडल यहाँ पर होगा, इसके अंदर लिक्विड होगा, और इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया चार है, इसके अंदर चारों टायर इसके लिए होता है, तो हम बेसिकली दो ही कंसिडर करेंगे यहाँ पर। तो ये जो सिलेंडर होता है, इस सिलेंडर को हम कहेंगे मास्टर सिलेंडर, मास्टर सिलेंडर। इसका एरिया होगा ए वन, इसका एरिया कितना है, एरिया ए वन, इतना हम कंसिडर करेंगे। ओके, और इसके अंदर क्या है, लिक्विड भरा हुआ है, फॉर एग्जांपल ऑयल लेंगे हम। ओके, फिर बाद में ये जो सिलेंडर होता है इसका कनेक्शन पाइप्स के थ्रू क्या होता है, इसका बाकी के और दो सिलेंडर होंगे उसका उनको कनेक्टेड होंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक और यहाँ पर एक, ऐसे दो सिलेंडर लेंगे। ये पाइप है, पाइप्स के थ्रू क्या कहाँ जाएगा, ये सिलेंडर के अंदर जाएगा। यहाँ पर एक सिलेंडर होगा और यहाँ पर भी क्या होगा, एक सिलेंडर होगा। ओके, तो यहाँ पर जो ऑयल होगा वो ऑयल क्या होगा, इसके अंदर भी होगा, इसके अंदर भी होगा, ये, ये दोनों सिलेंडर के अंदर भी क्या होगा, ऑयल होगा। और यहाँ पर एक पिस्टन होता है, यहाँ पर क्या होगा, पिस्टन होगा, यहाँ पर भी क्या है, पिस्टन से, तो इसके अंदर भी क्या है, ऑयल है, ऐसा कंसिडर कर लेंगे। ठीक है, तो, अ, इसका एरिया होगा ए वन। इसका ये जो दो सिलेंडर्स हमने कंसिडर किए हैं इसे हम कहते हैं स्लेव सिलेंडर्स। क्या कहेंगे, स्लेव सिलेंडर्स।
दोनों भी। ओके, तो अब यहाँ पर होगा क्या, जब हम यहाँ पर ब्रेक पेडल के ऊपर, अ, पैर रखेंगे, मतलब हम ब्रेक अप्लाई करेंगे, ब्रेक अप्लाई करने के बाद क्या होगा, ये जो पिस्टन होगा यहाँ का वो क्या जाएगा, आगे की तरफ जाएगा। ओके, आगे की तरफ अगर गया तो ये जो लिक्विड होगा इसके अंदर जो ऑयल है वो ऑयल भी क्या होगा, आगे की तरफ जाएगा। आगे की तरफ जाने के बाद वो क्या होगा, अगर वो लिक्विड आगे जा रहा होगा तो ये यहाँ का लिक्विड भी क्या होगा, आगे की तरफ जाएगा। और ये जो दो आगे के पिस्टन होंगे ये भी क्या करेंगे, आगे की तरफ जाएंगे। मतलब यहाँ पर अगर हम फोर्स अप्लाई करें एफ वन, यहाँ पर कितना फोर्स एक्ट हो रहा है एफ वन, तो यहाँ पर प्रेशर कितना क्रिएट होगा, पी वन, सॉरी इसको हम डायरेक्ट प्रेशर पी लेंगे directly, P is equals to क्या होगा, force is F one, area is A one. तो यहाँ पर ये जो मास्टर सिलेंडर है यहाँ पर प्रेशर कितना एक्ट हो रहा है, F one upon A one. वही प्रेशर क्या होगा, लिक्विड के अंदर से ट्रांसमिट होकर कहाँ पर जाएगा, वो पिस्टन के ऊपर जाएगा। और ये पिस्टन के ऊपर भी कितना प्रेशर एक्ट होगा, पी प्रेशर एक्ट होने वाला है। ये पिस्टन के ऊपर भी क्या होगा, प्रेशर पी एक्ट हो रहा होगा। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एरिया ए वन है, यहाँ पर एरिया ए टू है। ये जो एरिया ए टू है, A two is very very greater than A one, A one से बहुत ज़्यादा बड़ा है। ओके, तो इसके बाद क्या होगा, ये जो पिस्टन होंगे तो इसके ऊपर फोर्स कितना एक्ट होगा तो वो देखेंगे हम। एफ टू जो फोर्स आने वाला है कहाँ पर, ये जो, अ, स्लेव सिलेंडर से इसके ऊपर फोर्स कितना एक्ट होगा, force is equals to pressure into area. Area कितना है इसका, ए टू है, ठीक है। तो यहाँ पर एफ टू कितना आएगा, F two will be equals to P one is F one upon A one into यहाँ पर क्या आएगा, ए टू। तो यहाँ पर इसको हम रीअरेंज करेंगे, तो रीअरेंज करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर F two is equals to A two upon A one into F one, ये हो गया उसका। जैसा हमने हाइड्रोलिक लिफ्ट में देखा था ये इक्वेशन, और ये दोनों भी कैसी है, सेम है। मतलब यहाँ पर अगर हम स्मॉल अमाउंट, हमने कार चलाते हुए, अगर किसी ने कार चलाते हुए देखी होंगी तो उसके अंदर क्या है, अगर हम स्मॉल अमाउंट में अगर फोर्स अप्लाई करेंगे, ब्रेक्स अप्लाई करेंगे, तो वो क्या होगा, लार्ज अमाउंट में अभी वो टायर जो होते हैं वो कितने बड़े-बड़े होते हैं, तब भी वो स्टॉप हो जाती है। तो बेसिकली क्या होगा, यहाँ पर फोर्स अप्लाई होगा, फोर्स अप्लाई होने के बाद में क्या होगा, वो प्रेशर के अंदर क्रिएट होगा, प्रेशर यहाँ पर क्रिएट होगा, वो प्रेशर लिक्विड की वजह से Pascal's law के अकॉर्डिंग ये जो सिस्टम है, सिस्टम के अंदर हर जगह पे हर पॉइंट के ऊपर क्या होगा, इक्वल अमाउंट में प्रेशर क्रिएट होगा। और वो प्रेशर क्रिएट होने के बाद ये जो पिस्टन होंगे वो पिस्टन के ऊपर फोर्स एक्ट होगा, वो फोर्स कितना होगा, that force will be greater than अर्लियर फोर्स, जो पहले फोर्स था उससे क्या होगा, वो ग्रेटर होगा। उसकी वजह से क्या होगा, ये जो पिस्टन है वो क्या होगा, आगे की तरफ जाएगा। और ये जो सिलेंडर्स होते हैं, इसके जो पिस्टन होंगे वो क्या करेंगे, बेसिकली जो टायर्स के अंदर ब्रेक लाइनर बोलते हैं वो सिस्टम होती है, तो उसके ऊपर इसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पर प्रेशर क्रिएट होगा और उसकी वजह से या फोर्स अप्लाई होने की वजह से वो जो व्हीकल होगा वो स्टॉप हो जाएगा। तो बेसिकली हमने यहाँ पर सिर्फ दो सिस्टम बताए, दो सिलेंडर बताए हैं। तो यहाँ पर चार सिलेंडर होते हैं। यहाँ पर इसका कनेक्शन, ये जो ऑयल होगा इसका कनेक्शन और दो सिलेंडर्स को होता है। हम्म, तो यहाँ पर हमें बस इसका मैकेनिज़्म समझना है, उसके अंदर एग्जैक्टली क्या होता है वो देखना है। इसलिए हमने यहाँ पर क्या किया है, सिर्फ दो सिलेंडर्स कंसिडर किए हैं, ठीक है। तो ये हो गया Pascal's law and its application. Pascal's law हम अगर आसान भाषा में कहेंगे तो क्या होता है कि अगर हम एक इनक्लोज सिस्टम है, बंद सिस्टम है, उसके अंदर हम किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर हम प्रेशर एक्ट करेंगे तो वो प्रेशर हर पॉइंट के ऊपर और वो जो कंटेनर होगा उसके ऊपर क्या होगा, इक्वली एक्ट होने वाला है, और वो जो मैग्नीट्यूड होगा उसका वो हर जगह पे क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। तो ये हो गया इसका। This is all about Pascal's law and its applications. तो अगर इसके अंदर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, और यहाँ पर एक सब्सक्राइब का आइकॉन आ चुका होगा तो इस आइकॉन के ऊपर क्लिक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।